गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो इस वीडियो में हम आपके साथ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं, जैसे कि GNDU Exams में Passing Marks अब कितने हो गए हैं, हंड्रेड में से कितने वाला पास है, और ओवरऑल आपका कोर्स कंप्लीट होने पर कम से कम आपको कितनी परसेंटेज चाहिए होगी पास होने के लिए, और आप अपना कोर्स कितने टाइम में क्लियर कर सकते हो। आपके सारे डाउट्स और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाले हैं, तो इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। चलो शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता ही होगा, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ गई है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें अपडेट हुई हैं। तो हम बात करने वाले हैं Passing Marks अब कितने हो गए हैं GNDU Exams में, और ओवरऑल कोर्स कंप्लीट होने के बाद आपको कम से कम कितनी परसेंटेज चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं Passing Marks के बारे में। तो जो Passing Marks हैं उनको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है, ग्रेजुएशन कोर्स के अलग और पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स के अलग। तो जो bachelor degree level, certificate, diploma, advance diploma, PG diploma levels हैं, उनमें Passing Marks अब 35% हैं। मतलब कि अगर 100 मार्क्स का पेपर है तो पास होने के लिए 35 मार्क्स चाहिए। और जो पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री लेवल है उनमें Passing Marks अब 40% है। मतलब कि अगर 100 मार्क्स का पेपर है तो पास होने के लिए 40 मार्क्स चाहिए। और अब हम आपको बताते हैं कि ओवरऑल आपका कोर्स कंप्लीट होने पर आपको कितने परसेंट मार्क्स चाहिए। तो जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए तो आपको ओवरऑल कम से कम 40% मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। अगर आपके ओवरऑल 40% मार्क्स नहीं होंगे तो आपको फेल डिक्लेयर कर दिया जाएगा। फिर आपके पास एक ही ऑप्शन होगा, वो है इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम देना। फिर आप किसी भी सेमेस्टर का कितने भी सब्जेक्ट्स का इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम दे सकते हो एज your choice, और फिर आपको कम से कम 40% तो लेकर ही आने पड़ेंगे। अगर आपका 5 ईयर कोर्स है तो आपको 7 इयर्स का टाइम मिलेगा उस कोर्स में पास होने के लिए। अगर आपका 4 ईयर का कोर्स है तो आपको 6 इयर्स का टाइम मिलेगा उस कोर्स में पास होने के लिए। अगर आपका 3 ईयर का कोर्स है तो आपको 5 इयर्स का टाइम मिलेगा उस कोर्स में पास होने के लिए। अगर आपका 2 ईयर का कोर्स है तो आपको 4 ईयर का टाइम मिलेगा उस कोर्स में पास होने के लिए। अगर आपका 1 ईयर का कोर्स है तो आपको 2 इयर्स का टाइम मिलेगा उस कोर्स को पास होने के लिए।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो हमने आपके साथ शेयर कर दी हैं। तो उम्मीद है कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। Thank you.